नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आशीष अग्रवाल, आपका अपना बिजनेस दोस्त, और आप सभी देख रहे हैं Franchise Batao. Franchise Batao पर जो आज मैं आपके लिए वीडियो लेकर आने वाला हूं ये बहुत ही अमेजिंग होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको मिलवाने वाला हूं एक ऐसे वंडर किड से जो फार्मेसी सेक्टर में एक नई क्रांति लेकर आया है। एक ऐसी क्रांति जिसकी की वजह से आपका मेडिकल बिल आधा हो जाएगा या फिर आधे से भी कम हो जाएगा। जी हां दोस्तों, मैं आज आपको मिलवाने वाला हूं pharma wonder kid Arjun Deshpande ji से। Arjun Deshpande जी के बारे में मैं आपको अगर बताऊं तो ये Generic Aadhar के सीईओ एंड फाउंडर हैं। दोस्तों इन्होंने 16 साल की उम्र में इस कंपनी की स्थापना की और ये एक ऐसे मिशन पर हैं जहां पर ये दवाइयों को अफोर्डेबल बनाना चाहते हैं, बनाना चाहते नहीं हैं, ये बना चुके हैं। ऑलरेडी आज के दिन पूरी इंडिया में इनके Generic Aadhar स्टोर्स खुल रहे हैं और इनके काम की सराहना करते हुए देश के सबसे ज्यादा जाने माने उद्योगपति Ratan Tata ji ने भी इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। तो आप सोच सकते हैं जिसे लेजेंडरी Ratan Tata ji का सपोर्ट मिला हो वो कंपनी कितनी बड़ी होगी, उसका विजन कितना स्ट्रॉन्ग होगा, उसका मिशन कितना स्ट्रॉन्ग होगा। इसीलिए दोस्तों हमने भी Franchise Batao पर सोचा कि मैं आपको एक ऐसे विजनरी entrepreneur से आपकी मुलाकात कराऊं और अगर आप अपने शहर में Generic Aadhar की फ्रेंचाइजी लेकर अपना बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो कैसे आप कर सकते हैं, इसके बारे में भी हम जानें। दोस्तों Arjun Deshpande जी ने मात्र 16 साल की उम्र में Generic Aadhar कंपनी की स्थापना करी और इसके बाद इन्होंने अपने बिजनेस को पैन इंडिया एक्सपेंड करना शुरू किया और इनकी काम और लगन को देखते हुए इन्हें बहुत सारे अलग-अलग अवार्ड से नवाजा गया, जैसे कि दोस्तों youngest entrepreneur of the year, 30 under 30, 40 under 40 और ऐसे बहुत सारे अवार्ड की फहरिस्त है जो कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रहा हूं। इसके अलावा दोस्तों ये लोगों को प्रेरित करने के लिए बहुत सारे अलग-अलग टॉक शो में भी आते हैं, जैसे कि सबसे जाना माना नाम टेडेक्स है। टेडेक्स में भी ये अपने विजन और मिशन को शेयर कर चुके हैं। साथ ही साथ देश की जाने माने आईआईएम्स, आईआईटीज इनको इंस्पिरेशन टॉक्स के लिए बुलाते हैं, जिससे कि ये अपना विजन और मिशन शेयर कर सके। तो आज हम जानेंगे क्या है इनका मिशन और क्या है इनका विजन। तो दोस्तों मैं डायरेक्टली आपको इनके मुंबई हेड ऑफिस में आज इनसे आपकी मुलाकात करवाने वाला हूं। समय नहीं लगाते हुए सीधा चलते हैं और मिलते हैं Generic Aadhar के founder and CEO Arjun Deshpande ji से। सो दोस्तों मुंबई से शुरू हुई इस कंपनी Generic Aadhar आज आप देख रहे हैं भारत के नक्शे में आपको हर जगह इनकी फ्रेंचाइजी नजर आएंगी। आप लद्दाख से शुरू हो जाइए और आप केरला पहुंच जाएं, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, गुजरात, राजस्थान, हर जगह देश के पूरे नक्शे में आपको इनकी प्रेजेंस नजर आएगी। और ये जो प्रेजेंस है लास्ट के सिर्फ 2 सालों में है, तो ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। साथ ही साथ जब आप इनके ऑफिस में आएंगे तो यहाँ पर आपको जो ओरा मिलना है, जो इन्वायरमेंट मिलेगा, वो आपको बहुत ही मोटिवेटिंग मिलेगा। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम समय नहीं लगाते हैं और सीधा मिलने चलते हैं मोस्ट अवेटेड Arjun Deshpande जी से।
सो फ्रेंड्स, अभी हमारे साथ हैं Generic Aadhaar के CEO and founder Arjun Deshpande ji, जिनसे हम बात करेंगे इनके विजन के बारे में, मिशन के बारे में और साथ ही साथ कैसे इन्होंने इतनी यंग एज में ये अचीवमेंट हासिल की। दोस्तों, Arjun Deshpande जी वो हस्ती हैं जिन्होंने 16 साल की उम्र में इस बिज़नेस को शुरू किया और सिर्फ दो से तीन सालों में इस बिज़नेस को देश के गांव-गांव तक पहुंचा दिया है। इनको बहुत सारे अवार्ड्स मिले हुए हैं, बहुत सारे टॉक शोज में इन्होंने इंस्पायर किया है हमारे देश के लोगों को। साथ ही साथ दोस्तों, Ratan Tata ji जो कि आइकनिक पर्सन हैं, जिनको देश का ही नहीं पूरे वर्ल्ड का बच्चा बच्चा जानता है, इन्होंने भी इस कंपनी में इन्वेस्ट किया है। तो हम स्वागत करते हैं Arjun Deshpande जी का Franchise Batao में। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, thank you for having me.
Sir, सबसे पहला जो क्वेश्चन जो हर किसी के दिमाग में आता है, 16 साल की उम्र में बच्चे खेलने कूदने की सोचते हैं, 16 साल की उम्र में लोग घूमने का प्लान बनाते हैं, लोग अपने फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, और आपने लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने का सोचा, आपने एंटरप्रेन्योरशिप जर्नी की शुरुआत की, तो ये कैसे किया?
जब मेरा एज मतलब मैं सिक्सटीन इयर्स का था तब मैंने एक ही मिशन मेरे मन में था कि हमारे इंडिया के लोगों को अफोर्डेबल मेडिसिन्स कैसे मिले, क्योंकि जब आ, मतलब आ, सब लोग ये आज हम लोग सब देखते हैं कि कोरोना का भी टाइम आया, उसके पहले भी लोगों को जो मेडिसिन्स है मैं हमेशा मानता हूँ कि वो लग्जरियस आइटम नहीं है, वो बेसिक नेसेसिटी है आ, हर एक इंसान के लिए। तब आ, मतलब मेरा जब एज फोर्टीन था तब मैं आउट ऑफ इंडिया, मेरी जो मम्मी है इंटरनेशनल फार्मास्यूटिकल के बिजनेस में है, तब मैं आउट ऑफ इंडिया उनके साथ मैं ड्यूरिंग माय स्कूल वेकेशंस में ट्रैवल करता था। तब मुझे ये बात समझ में आई कि आउट ऑफ कंट्री मतलब यूएस हो, चाइना हो, यूरोप हो, अलग अलग कंट्रीज़ में मेडिसिन का जो प्राइस है वो बहुत अफोर्डेबल है और लोगों को ये बहुत सस्ते दामों में मिल रहा है, और जो कि इंडिया को हम लोग वर्ल्ड का बिगेस्ट जेनरिक मेडिसिन का हब कहते हैं और इंडिया से बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट होता है आउट ऑफ इंडिया।
ओके ओके
जब मैंने ये चीज़ नोटिस की कि आउट ऑफ इंडिया में हमारे इंडिया के जेनरिक मेडिसिन का कॉस्ट बहुत कम है, बट हमारे ही लोगों को इंडिया में वो सेम मेडिसिन दस गुना ज़्यादा रेट में मिल रहे हैं, तब एज ए यंग किड वो मुझे बहुत एक शॉकिंग चीज़ लगी।
ओके,
मैंने ये सोचा कि ये चीज़ मुझे चेंज करनी होगी और 130 करोड़ लोगों तक ये चीज़ मुझे उपलब्ध करवानी पड़ेगी, तो ये मैं कैसे करूँगा। तब वो चीज़ मुझे बहुत मोटिवेट किया जब मेरे सामने जो सीनियर सिटीजन्स थे, जो कि पेंशन होल्डर्स थे, जिनको महंगी दवाई या महीने का बिल जो पाँच हज़ार छः हज़ार का आता था वो उनको अफोर्ड नहीं हो रहा था, तो उनके लिए मैंने मन में ये सोचा कि ऐसा एक वेंचर शुरू किया जाए जहाँ से 130 करोड़ लोगों को मेडिसिन अवेलेबल हो अफोर्डेबल प्राइस के द्वारा और सेम क्वालिटी की। तो वो चीज़ से मैंने Generic Aadhaar का मिशन की शुरुआत की।
बहुत खूब सर, बहुत खूब।
सोलह साल की उम्र में कई बार पेरेंट्स भी अपने बच्चों पे विश्वास नहीं करते हैं कि वो बिजनेस कर पाएगा नहीं कर पाएगा, और आपने जब डिसीजन लिया Generic Aadhar अपनी कंपनी को शुरू करने का, तो आपके पेरेंट्स ने किस तरीके से आप पे विश्वास दिखाया?
जब हमारे पास में एक एम होता है, एक मोटो होता है, एक विजन होता है, तो कोई भी, मैं हमेशा कहता हूँ कि young youngster should be a job creator not a job seeker.
या
जब हम लोग ये आज इंडियन इकोनॉमी का हम लोग जब बात करते हैं तो हमको आज जॉब लेने वाले से जॉब देने वाले की ज़रूरत है।
बिल्कुल।
तो जब मैंने ये चीज़ मेरे दिमाग में जब आई कि Generic Aadhar की शुरुआत की जाए, तो एक मिशन था मेरे पास में। तब तक मैंने मम्मी पापा को बताया नहीं था कि जब मतलब मेरे आ, मैं ये सब सोच रहा था, मैं स्टडी कर रहा था, तब तक मैंने मम्मी पापा को ये चीज़ के बारे में नहीं बताया था। बट जिन्हें मैं सब स्टडी किया, मैंने मुझे एकदम हंड्रेड परसेंट मैं श्योर रहा कि डेफिनेटली ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है इंडियन मार्केट में, ये हमको सॉल्व करना है फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में।
हम्म।
तब जाके मैंने आ, मेरे पेरेंट्स से बात किया कि ये चीज़ के ऊपर अभी मुझे काम करना चाहिए और ये अगर सक्सेस हुआ तो इससे बहुत लोगों की ब्लेसिंग्स तो मुझे मिलेंगे, उसके साथ में बहुत लोगों के घर का एक मतलब बहुत बड़ा बजट कम हो जाएगा।
बिल्कुल।
तब जब उन्होंने ये चीज़ सुना तो उन्होंने बहुत मुझे सपोर्ट किया ये चीज़ के माध्यम से, और फिर हम लोग ने शुरू किया।
बहुत अच्छा सर, बहुत अच्छा सर। बेसिकली जब हम फार्मा इंडस्ट्री की बात करते हैं तो फार्मा इंडस्ट्री में जैसे कि पूरा जाल बिछाया हुआ है ब्रांडेड कंपनीज ने, तो आपने ब्रांडेड कंपनीज को ना चुनकर Generic Medicine के बारे में सोचा, तो ये Generic Medicine के बारे में क्यों सोचा और साथ ही साथ आपने Generic Aadhar ही क्यों चुना?
हर एक फील्ड में, हर एक चीज़ों में हमेशा मतलब एक टाइम होता है, उसके बाद में चेंज आता है और वो चेंज आता है अच्छे के लिए आता है।
बिल्कुल।
हर एक चीज़ लीजिए, जो महंगी चीज़ें चलती है पूरा मतलब different some of the manufacturing company होने दीजिए फार्मा इंडस्ट्री में, तो वो जो चीज़ें आज मार्केट में चल रही थी, तो आपने देखा होगा पिछले दो तीन साल में एक चेंज है। आज सब लोग, जनता Generic Medicine की ओर बढ़ रही है, जनता Generic Medicine को मतलब डिमांड कर रही है और हर एक इंसान, मोदी जी का जो सपना है हर एक इंसान को Generic Medicine मिलने चाहिए।
बिल्कुल। हम्म।
तो मैंने जब मैंने ये सब चीज़ नोटिस की कि हमारे इंडिया से मेडिसिन बनती है, आउट ऑफ इंडिया जाती है बहुत सस्ते दामों में और हाई क्वालिटी मेडिसिन रहते हैं, क्योंकि यूएस में जब हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं तो इंडिया को हर एक पैरामीटर का हमको उसका सर्टिफिकेट देना पड़ता है।
ओके। हम्म।
तो वो कंट्री में अगर सस्ती दवाइयाँ इंडिया प्रोवाइड करवा सकते हैं तो हमारे देश में क्यों नहीं। तो ये चीज़ मैंने मन में आई, तब मैंने ये सोचा कि हम लोग हमारे देश के लिए काम करना चाहिए और जो ट्रेडिशनल वे है वैसा नहीं, हम लोग मिडल मैन का जो भी कॉस्ट है आज Generic Aadhar में सेव अप टू 80% हम लोग दे रहे हैं और जो फ्रेंचाइजी हम जो इतने भी हमारे साथ में फ्रेंचाइजी हो रहे हैं उनको 40% प्रॉफिट मार्जिन दे रहे हैं, जो कि फार्मा इंडस्ट्री में कोई भी कंपनी रिटेलर को आज सिर्फ 5% प्रॉफिट मार्जिन मिलता है।
बहुत अच्छा। हम्म। हम्म। ओके।
Generic Aadhar एक में भी ऐसी कंपनी है जो 40% रिटेलर को देती है, बिकॉज वो जो हमारा रिटेलर है ना, वो सात, सुबह सात से लेकर रात को दस बजे तक काम करता है। वो आज कोरोना के काल में भी जो छोटा दुकानदार है वो खुला था, ऑनलाइन वाले बंद थे, तब देश वालों को हमारे वो छोटे दुकानदार की ज़रूरत थी।
हम्म, बिल्कुल।
तो ऐसे लोगों को हम लोग सपोर्ट कर रहे हैं और हमारे एंड कस्टमर को सेव अप टू 80% भी दे रहे हैं।
बहुत अच्छा। तो जैसे आपने बताया कि आप एंड कस्टमर्स को 80% तक की सेविंग्स दे रहे हैं और जो आपके फ्रेंचाइजी आउटलेट्स हैं उनको भी 40% का मार्जिन दे रहे हैं। तो सर ये इतना प्रॉफिट मार्जिन आप किस तरीके से मैनेज कर पाते हैं, किस तरीके से आप उन्हें प्रोवाइड कर रहे हैं?
अभी जैसे कि एक प्रोडक्ट है जो मैं मैन्युफैक्चरिंग से लेता हूँ, अभी इंडिया में अगर आपने देखा होगा तो बहुत मतलब डब्ल्यू एच ओ प्लांट्स बहुत ज़्यादा है। अभी क्या होता है, जो एम एन सी कंपनीज़ है वो भी मैन्युफैक्चरिंग उनके 90% मेडिसिन वो खुद के मैन्युफैक्चरिंग में करती नहीं है, वो आउटसोर्स करती है प्रोडक्ट को, वाइट लेबलिंग करती है दूसरे W H O G M P plants में।
हाँ जी। हाँ जी।
तो जहाँ से top M N C companies product लेती है ना, वहाँ से ही Generic Aadhaar भी प्रोडक्ट लेता है। अगर आपने हमारे जितने भी मैं प्रोडक्ट के फोटोज़ हैं तो वो दिखाऊंगा मैं आपको, तो आप अगर देखेंगे तो क्वालिटी सेम टू सेम है जो एम एन सी कंपनीज की है।
बिल्कुल।
बट वो क्या करते हैं, उनका जब मतलब वो मैन्युफैक्चरिंग का परचेस प्राइस है उनका टेन रुपीज़, हमारा भी टेन रुपीज़ है। तो वो एक बार उनका कंपनी का एम एन सी का नाम लग गया, उसके ऊपर स्टैंप लग गया, तो वो सेल होता है मार्केट में फोर हंड्रेड टू फाइव हंड्रेड में।
हम्म।
बट Generic Aadhaar का प्रोडक्ट टेन रुपीज़ का सेल होता है, परचेस प्राइस अगर हमारा टेन रुपीज़ है वो सेल होता है अराउंड हंड्रेड रुपीज़ में, एग्जाम्पल।
ओके।
तो उसमें क्या होता है ना, उसमें हमारे रिटेलर का भी प्रॉफिट होता है, कंपनी के हिसाब से हम लोग एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करते हैं, entrepreneur भी जनरेट करते हैं, और जो पाँच सौ रुपये की चीज़ जो एम एन सी देते हैं वही हम लोग सौ रुपये में लोगों को देते हैं।
आ,
तो इतना ब-, बड़ा बचत भी करवा रहे हैं एंड कस्टमर का, क्योंकि हम लोग ने सब मिडल मैन कॉस्ट कम कर दिए, हम लोग ने जो मार्केटिंग के कॉस्ट है वो कम कर दिए।
हम्म। बिल्कुल।
सिर्फ फ़ायदा हम लोग दे रहे हैं रिटेलर को जो पूरा दिन काम कर रहा है और एंड कस्टमर को जिनका हक बनता है मेडिसिन सस्ते दामों में लेने का।
बहुत बढ़िया sir. Sir basically Ratan Tata ji की अगर बात करें तो हर किसी का सपना होता है उनसे मिलने का। आ, एक आइकनिक लीडर हैं। देश में अगर सम्मान से किसी का नाम लिया जाता है तो सिर्फ और सिर्फ रतन टाटा जी हैं। तो रतन टाटा जी ने जब आपकी कंपनी में इन्वेस्ट किया, जब आपको अप्रोच किया, तो कैसा आपको लगा, कैसा फील हुआ आपको?
अभी आपने देखा होगा ये पूरा मतलब पिक्चर्स अगर आपने देखे होंगे तो रतन, Ratan Tata Sir जो है वो एक मतलब एक मेंटर के तौर पे हम लोग उनको मतलब मेरे लिए एक बहुत इंस्पिरेशन है वो, एक बहुत ज़्यादा मतलब आ, मैं पर्सनली उनसे बहुत ज़्यादा चीज़ें सीखता हूँ, क्योंकि एक आ, उन्होंने डेफिनेटली मेरे बिजनेस में, मेरे वेंचर में मुझे सपोर्ट किया है, बट उनसे बहुत सारी चीज़ें एक यूथ को सीखने जैसी है।
हम्म। हम्म।
आज Generic Aadhaar की जब हम लोग बात करके चले, जब उनको ये चीज़ के बारे में पता चला, मेरा जो फर्स्ट टेडेक्स टॉक बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था, वो चीज़ उन तक पहुंची, उनको बहुत ज़्यादा ये चीज़ अच्छी लगी कि एक इंडिया का यूथ मेडिसिन फील्ड में हेल्थ केयर को चेंज करने के लिए लोगों के लिए इतना अच्छा एक कदम ले रहा है। तब उन्होंने मुझे मतलब फर्स्ट मीटिंग मेरी अरेंज हुई थी सर के साथ में, तब सर ने मुझे एक लाइन, मुझे एक वाक्य अभी भी याद है, सर ने कहा कि Arjun, this venture can change the health care for the betterment of every Indian.
तो ये जो उनकी लाइन थी, अभी रिसेंट इवेंट में भी ये लाइन उन्होंने खुद पूरे मीडिया के सामने कही, तो ये उनका भी एक सपना है, क्योंकि Ratan Tata Sir हमको सबको पता है कि लोगों के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं, एक गोल्डन हार्टेड पर्सन है।
हम्म।
तो जब उनको ये चीज़ पता चली तो उन्होंने बहुत मुझे सपोर्ट किया ये वेंचर में, पार्टनरशिप की मेरे साथ में। और हमेशा मैं ये चीज़ कहता हूँ, उनसे जितना ज़्यादा सीखने को हो सके उतना हमको सीखना चाहिए, क्योंकि आज India कंट्री ब्लेस्ड है कि वो India में आ, उनका मतलब वो बॉर्न हुए, आज India के यूथ को बहुत ज़्यादा उनसे सीखना चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सीखना चाहिए और हर कोई सीखता भी है। सर बेसिकली मैं खुद फ्रेंचाइजिंग नेटवर्क में हूँ और पिछले कई सालों से काम कर रहा हूँ। बहुत सारी कंपनी को मैंने देखा है, बहुत सारी बड़ी बड़ी कंपनी को भी बहुत समय लग जाता है अपना फ्रेंचाइजी नेटवर्क बनाने के लिए। कई बार तो बहुत अच्छी कंपनी बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करके भी दस सालों में भी सौ गांव तक भी या सौ शहरों तक भी नहीं पहुंच पाती है, लेकिन आपने सिर्फ दो सालों में डेढ़ सौ से ज़्यादा गाँवों में अपना फ्रेंचाइजी नेटवर्क डेवलप कर लिया है। तो ये कैसे किया है, क्या इसके पीछे आपका सक्सेस है?
एक रियल प्रॉब्लम को हम लोग जब सॉल्व करते हैं, एक बड़े प्रॉब्लम का अगर हम लोग सोल्यूशन देते हैं, तो हर एक चीज़ मुमकिन है।
हम्म। हाँ जी।
आज Generic Aadhaar के माध्यम से मैं फ्रेंचाइजी, मतलब हमारे पास में लाखों एप्लीकेशन आते हैं फ्रेंचाइजी के लिए, तो अभी हम लोग उनको हमारे जो क्राइटेरिया के हिसाब से हम लोग सिलेक्ट करते हैं, उनको फ्रेंचाइजी देते हैं।
हम्म।
क्योंकि आज हर एक इंसान को, आज कोविड का टाइम में भी बड़े बड़े बिजनेसमैन से लेके एक हाउसवाइफ से लेके हर एक इंसान ने Generic Aadhaar का अप्रोच किया कि हमको अभी मेडिकल स्टोर चालू करना है, लोगों की सेवा करनी है, उसके साथ साथ बिजनेस करना है।
हाँ जी।
आज Generic Aadhaar के पास में मतलब कोरोना के टाइम में अलग अलग बिजनेस, रियल एस्टेट हो, टेक्सटाइल हो, अलग अलग बिजनेस जो डाउनफॉल में जा रहे थे, अच्छे अच्छे लोगों ने Generic Aadhaar का फ्रेंचाइजी लिया, उनको एक मैंने Business opportunity करने का भी एक मोटो दिया। तो हम लोग जब Business opportunity देते हैं, वहाँ से मिनिमम तीन से चार एम्प्लॉयमेंट एक हमारे स्टोर से डेवलप हो रहे हैं। आज Generic Aadhaar 150 शहरों में से ज़्यादा हम लोग आज काम कर रहे हैं, तो उसमें एक बहुत बड़ी चीज़ है, क्योंकि हम लोग फ्रेंचाइजी को 40% प्रॉफिट मार्जिन देते हैं। Generic Aadhaar मतलब सब लोग मानते हैं कि मेडिकल की फ्रेंचाइजी लेना है तो 10 लाख, 20 लाख, 30 लाख इन्वेस्ट करना पड़ता है।
हम्म।
Generic Aadhaar ऐसी एकमेव कंपनी है, हम लोग इतना बड़ा किसी से फ्रेंचाइजी फ़ी नहीं लेते, हम लोग मात्र 1 लाख रुपए फ्रेंचाइजी फ़ी है हमारा, उसमें हम लोग सॉफ्टवेयर से लेके बोर्ड से लेके ये सब चीज़ें, मतलब बहुत सारा उसमें सपोर्ट।
हाँ जी। ओके। बिल्कुल, इस बारे में भी हम बात करेंगे आपसे अभी।
हाँ जी।
तो बेसिकली सबसे ज़रूरी चीज़ आज, जैसे कि मैंने आपको बताया कि डेढ़ सौ से ज़्यादा शहरों में Generic Aadhaar का फ्रेंचाइजी नेटवर्क फैला हुआ है, तो हमें ये भी जानना चाहिए कि आप लोग, बहुत सारे लोग Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी लेना चाहते होंगे और बहुत सारे एप्लीकेशन सर के साथ आती हैं, लेकिन आपकी क्वालिफिकेशन क्या है ये भी पूछ लेते हैं। तो सर बेसिकली जो आपकी फ्रेंचाइजी लेना चाहता है तो आप लोग किस तरीके से देखते हैं कि किसको फ्रेंचाइजी देनी है, किसको नहीं देनी है, क्या क्राइटेरिया रहता है आपका फ्रेंचाइजी देने का?
आज Generic Aadhaar के पास में एप्लीकेशन जैसे आपने कहा बहुत आते हैं, पर उसमें से जो भी बिजनेस ओनर है, आज ज़रूरी नहीं है कि आप फार्मासिस्ट ही हो Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी लेने के लिए, आपको एक फार्मासिस्ट हायर करना है, तो आप एक बिजनेस ओनर की तरह भी काम कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
तो आज Generic Aadhaar में जितने भी फ्रेंचाइजी हो रहे हैं वो फार्मासिस्ट ले रहे हैं, डॉक्टर्स ले रहे हैं, एक बिजनेस ओनर्स ले रहे हैं, नहीं तो जिनको हाउस मतलब वुमन एंटरप्रेनर्स है, तो बहुत बड़े संख्या में वुमन एंटरप्रेनर्स है Generic Aadhaar के साथ में उनका खुद का मेडिकल स्टोर चालू कर रहे हैं।
ओके। ओके।
तो एक बेसिक सा क्राइटेरिया है, आपका एक शॉप होना चाहिए, आपका मतलब एफडीए का लाइसेंस जो है वो हम लोग, हमारी टीम आपको डेफिनेटली उसके लिए गाइड करेगी, तो आपको लोकली वो लेना है, वो एक टेन फिफ्टीन डेज़ का प्रोसेस है। एक फार्मासिस्ट आपका लोकली अपॉइंट करना है। ये बेसिक से क्राइटेरियाज है Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी लेने के लिए।
हम्म।
ये अगर आप फुलफिल करते हैं तो Generic Aadhaar अगर आपके एरिया में 500 मीटर में Generic Aadhaar की दूसरी फ्रेंचाइजी अगर ब्लॉक नहीं हुई होगी तो आपको वो फ्रेंचाइजी का मौका वहाँ पर मिल सकता है।
तो बेसिकली 500 मीटर का एक क्राइटेरिया है, हर 500 मीटर पर आप एक Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी ले सकते हैं।
करेक्ट। उसके मतलब हम लोग ने ये चीज़ की क्योंकि हर एक हमारे रिटेल को एक्सक्लूसिव एरिया मिलना चाहिए, तो वो हम लोग अभी बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं।
बिल्कुल।
और हर एक एरिया में मतलब आज जम्मू से लेके कन्याकुमारी तक और कच्छ से लेके अरुणाचल तक हर एक जगह पे Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी आज ऑपरेट हो रही है।
बहुत बढ़िया सर। तो बेसिकली Generic Aadhaar का जो बिजनेस है ये सिर्फ गांव के लिए या शहर के लिए है या कुछ स्पेसिफिक इलाकों के लिए है या पूरी इंडिया के लिए है?
आज अगर आप दवाइयों की बात करें तो वो बच्चे से लेके बुजुर्ग तक लगती है।
हाँ जी।
तो जो दवाइयों का बिजनेस है, हम लोग जो काम कर रहे हैं वो 130 करोड़ लोगों के लिए कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो हर एक शहर में हम लोग आज Generic Aadhaar का काम कर रहे हैं। और मतलब आप वो कोई अर्बन सिटी से लेके रूरल इंडिया से लेके हर एक जगह पे Generic Aadhaar.
हम्म।
आज मैं मतलब पर्सनली मैं थ्री टायर सिटीज़ में भी जाता हूँ तो भी वहाँ पर सीनियर सिटीजन्स रहते हैं, मुझे सिर्फ ब्लेसिंग्स देने के लिए, आशीर्वाद देने के लिए कि बेटा आप जो काम कर रहे हैं वो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो वो मेरे लिए आज की उम्र में, ये उम्र में वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट है, वो मैं कहता हूँ।
बिल्कुल, डेफिनेटली।
और अर्बन सिटीज़ में मुंबई हो, दिल्ली हो, बैंगलोर हो, वहाँ पर तो काम कर रहे हैं, बट मेरा पर्सनल एम है उनसे 40 किलोमीटर मुंबई से और दिल्ली से अगर हम लोग बाजू में जाए, वो आ, सच का भारत है, वहाँ पर हम लोग को लोगों की ज़रूरत पूरी करनी है। आज
बिल्कुल। तो बेसिकली इंडिया बहुत ही विविध देश है, बहुत बड़ा देश है, तो उसको आप किस तरीके से कैप्चर कर रहे हैं? डायरेक्ट फ्रेंचाइजी दे रहे हैं या फिर मास्टर फ्रेंचाइजी भी आप लोग बना रहे हैं?
हम लोग मेन अभी फोकस रिटेल फ्रेंचाइजीज के ऊपर कर रहे हैं।
ओके।
हमारा रिटेल फ्रेंचाइजीज का नेटवर्क अभी हम लोग मतलब टारगेट अभी हम लोग का है कि by next year 5000 retail franchises हम लोग एस्टेब्लिश करने वाले हैं।
हम्म। हम्म। ओके।
और आने वाले by 2025 30,000 retail franchises का हमारा पूरा प्लान है। क्योंकि इंडिया में अगर आप मतलब हम लोग देख के चलेंगे तो इंडिया में 10 लाख से ज़्यादा मेडिकल स्टोर ओनर एग्जिस्टिंग कर रहे हैं ऑलरेडी।
ओके।
आजकल उनको बहुत ज़्यादा पैमाने पे Generic Aadhaar में जो एग्जिस्टिंग रिटेलर है वो तो कन्वर्ट हो ही रहे हैं फ्रेंचाइजी के माध्यम से, क्योंकि अगर आपने देखा होगा कुछ समय में बड़े बड़े मॉल कांच के खुल रहे हैं, ऑनलाइन Pharmacy आ रही है, तो उससे क्या हो रहा है, हमारा जो छोटा दुकानदार है बेचारा, उसको बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहा है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
उसको एमएनसी कंपनी के द्वारा ब्रांडेड प्रोडक्ट्स में फाइव परसेंट प्रॉफिट मार्जिन मिल रहा है, तो वो आज Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी लेके उसको एक बैकबोन मिल रहा है, फोर्टी परसेंट प्रॉफिट मिल रहा है, उसको एक ब्रांड का सपोर्ट मिल रहा है।
हम्म।
तो ये सब चीज़ों के ऊपर आज Generic Aadhaar काम कर रहा है और नए लोगों को भी एक opportunity दे रहा है जिनको नया स्टोर चालू करना है।
बिल्कुल। बिल्कुल, जैसे कि आपने बताया कि जो बड़ी ब्रांडेड मेडिसिन का ले रहे हैं वहाँ प्रॉफिट मार्जिन कम रहता है, तो एग्जिस्टिंग जो मेडिकल स्टोर्स हैं तो क्या वो भी कन्वर्ट हो सकते हैं Generic Aadhaar में?
उसी के लिए तो Generic Aadhaar की मैंने पहले शुरुआत की कि आज जो छोटा दुकानदार हम लोग जब देखते हैं ना, तो आज आप देखे होंगे कि धीरे धीरे अगर उनके बाजू में कांच का मॉल खुला तो सीनियर अंकल आंटी मतलब जो रहते हैं जिनका मेडिकल आज तीस साल चालीस साल से है, तो वो बेचारे क्या करेंगे आज?
ओके। हाँ जी। हाँ जी। हम्म।
बड़े बड़े मॉल से तो कॉम्पीट नहीं कर सकते, उनके पीछे आज खड़ा रहने वाला कोई नहीं है। तो उनके लिए आज जेनरिक, मैं मतलब पर्सनली, मतलब मेरे शुरुआती दिनों में Generic Aadhaar के मैं पर्सनली मेडिकल स्टोर्स विजिट करता था, क्योंकि मैं एक यंग किड, मतलब मैं बड़ा कुछ फाइनेंशियल बैकिंग वगैरह लेके मैं मार्केट में आया नहीं हूँ।
हम्म। हम्म। ओके।
मैंने जो भी किया वो मतलब मैंने खुद ब खुद मैंने चालू किया, रिटेलर से बात करके ये सब मैंने आज मतलब Generic Aadhaar इतना जो किया, तो ये हम लोग ने मतलब मैंने ग्राउंड देखा, रियलिटी देखा कि आज रिटेलर को क्या दिक्कत फेस हो रही है।
हम्म।
मैंने एक मैं इंसान को मिला जिनका उम्र एटी ईयर्स के अंकल थे, वो वो उनके बाजू में आज बड़ा सा कांच का मॉल डोंबिवली, मतलब मुंबई के पास में डोंबिवली करके शहर है, वहाँ पर बड़ा सा कांच का मॉल आया।
ओके। हम्म।
उनसे उसके वजह से उनका जो इतने सालों की मेहनत थी पूरा वो एसी मॉल लेके जा रहा है, लोगों को लेके जा रहा है, कस्टमर्स को उनके उनके हाथ में कुछ नहीं मिल रहा। तो उन्होंने भी हमारा तब फ्रेंचाइजी लिया और उनका प्रॉफिट मार्जिन अच्छा हुआ, उनके पास में कस्टमर फुटफॉल ज़्यादा हुआ और लोगों को वो डिस्काउंट भी दे पाए अच्छा खासा मेडिसिन के ऊपर। तो ये चीज़ हम लोग अभी आप कन्वर्ट कर रहे हैं और वो हम लोग एस्टेब्लिश करवा रहे हैं।
तो जैसे कि आपने बताया रिटेल फ्रेंचाइजी पे ज़्यादा फोकस है, तो रिटेल फ्रेंचाइजी का ओवरऑल इन्वेस्टमेंट क्या रहता है, कितनी इन्वेस्टमेंट की रिक्वायरमेंट होगी आपकी फ्रेंचाइजी लेने के लिए?
आज अगर आपने देखा होगा कि Generic Aadhaar में मतलब मेडिकल इंडस्ट्री में सब अलग अलग कंपनीज जो रहते हैं, मतलब आ, वो 10 लाख अगर आप मेडिकल फ्रेंचाइजी का सोचते हैं, 10 लाख 20 लाख 30 लाख का मेडिकल फ्रेंचाइजी का चलता है, जो लोकल लोकल फ्रेंचाइजी के कंपनीज रहते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ बिल्कुल।
आ, तो वो जो चीज़ है आज Generic Aadhaar एक में ऐसा कंपनी है जो मिनिमम इन्वेस्टमेंट में सिर्फ वन लाख रुपीज़ में हम लोग रिटेल फ्रेंचाइजी ऑफर कर रहे हैं।
Very good sir.
तो वन लाख रुपीज़ में हम लोग ब्रांड का नाम तो दे ही रहे हैं उनको, लोगों का एक सिर्फ लोकल ब्रांड का नाम देने के लिए लोग 10 लाख 15 लाख 20 लाख लेते हैं, वो आपको तो डेफिनेटली वो चीज़ के बारे में पता होगा।
हाँ जी बिल्कुल।
Generic Aadhaar इतना एस्टेब्लिश ब्रांड होने के बावजूद हम लोग सिर्फ वन लाख रुपीज़ लेते हैं। उसमें हम लोग मेन डिस्प्ले बोर्ड जो एक्रेलिक का है, सॉफ्टवेयर है, ब्रांडिंग मटेरियल्स है, पूरा हमारा ऑपरेशन टीम का सपोर्ट है। आज अपने एक बहुत बड़ी चीज़ Generic Aadhaar ने सॉल्व की है कि जो रिटेलर रहते हैं ना, तो जिनको खुद का मेडिकल चालू करना रहता है, उनको क्या होता है, स्टॉक जो है वो 20 अलग अलग डिस्ट्रीब्यूटर से लेना पड़ता है।
हम्म।
तो Generic Aadhaar ने वो हेडेक उनके लिए कम कर दिया। अभी जो भी है अंडर वन रूफ हमारे जो सॉफ्टवेयर के द्वारा वो सिर्फ परचेस करेंगे वहाँ से, अंडर वन रूफ उनको हर एक मॉलिक्यूल जो डायबिटिक हो, ब्लड प्रेशर हो, हाइपरटेंशन हो, गैस्ट्रो, कैंसर तक की medicine, protein powder, everything under one roof हम लोग अवेलेबल करवा के दे रहे हैं।
okay.
तो उनको बिलिंग एंड सॉफ्टवेयर सॉफ्टवेयर देते हैं जहाँ से परचेस एंड सेल कर सकते हैं वो।
हाँ सेल कर सकता है बिल्कुल।
तो हर एक सपोर्ट, मतलब अभी कोई बिजनेस ओनर अगर पूरा दिन दुकान में ना हो रिटेल में, तो वो भी वो इन्वेंट्री उसका मैनेज कर सकता है।
हम्म।
तो ये सब छोटी छोटी बातों में Generic Aadhaar ने ध्यान दिया और एक कम से कम इन्वेस्टमेंट में आप आपका खुद का एक बिजनेस कैसे चालू कर सके, एक आप खुद का मेडिकल स्टोर जितना मतलब एवरग्रीन हम लोग बिजनेस बोल सकते हैं उसको, वो आप कैसे चालू करें और लोगों की उसमें ब्लेसिंग्स भी मिलेगी आपको। तो दोनों चीज़ हम लोग सिस्टम करके इकोसिस्टम चालू करके हम लोग ने काम चालू किया।
मैंने बहुत बढ़िया आप इकोसिस्टम रन कर रहे हैं। ऑलरेडी आप देख रहे हैं कि लोग दीवाने हैं और लोग इनकी फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस भी मेरे पास आते थे, तो आपके सभी क्वेश्चंस आज मैं लेकर आया हूं Franchise Batao में, और डायरेक्टली आपकी बातचीत हो रही है Generic Aadhaar के CEO and founder Arjun Deshpande ji से, और यहाँ पर आपके सभी सवालों के जवाब मिले हैं। सर, जैसे कि आपने बताया मेडिसिन के बारे में, हर तरह की मेडिसिन हैं, तो मैं चाहूँगा कि एक बार हम कुछ मेडिसिन भी देखें आपके साथ।
फॉर श्योर, चलिए।
सो सर, मैंने खुद देखा है आपके कई सारे फोटोग्राफ्स में, मीडिया में, कि जब भी आप कोई बड़ा इवेंट करते हैं, स्पेशली जब आपका ऐप लॉन्च हुआ तो Ratan Tata Ji आपके साथ थे, तो एक ऐसी पर्सनैलिटी के साथ होना कैसा फील होता है, और कुछ आप बताना चाहेंगे, वो एक्सपीरियंस शेयर करना चाहेंगे हमारे दर्शकों के साथ?
मतलब आ, मैंने जो कहा कि Ratan Tata Sir का जो विजन है हेल्थ केयर को चेंज करने के लिए लेके जो लोगों की भलाई के लिए हो, तो Ratan Tata Sir मतलब Generic Aadhar वेंचर में बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं मुझे। तो अभी ये चीज़ के ऊपर जब हमारा मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च हुआ, नहीं तो हमारे ये सब जो प्रोडक्ट्स है वो उनका भी हम लोग ने ग्रैंड लॉन्चिंग किया। तो अभी प्रोडक्ट को लेके नहीं तो एप्लीकेशन को लेके, एप्लीकेशन हम लोग ने इसलिए डेवलप किया कि हमारा जो रिटेलर है उसके द्वारा हम लोग नियरेस्ट पिन कोड से डिलीवरी कर पाए।
ओके,
तो अभी आप देखे होंगे कि जो रिटेलर है उनको मोबाइल एप्लीकेशन का एक्सेस नहीं होता है, उनके ही बिल्डिंग में ऊपर आके कोई तो ऑनलाइन वाला मेडिसिन देके जाता है एप्लीके मोबाइल एप्लीकेशन के द्वारा।
हाँ जी,
तो उनको कितना ज़्यादा दुख होता होगा कि हमारी बिल्डिंग में बाहर से कंपनी आके देखी जाती है। तो उनके लिए हम लोग ने मोबाइल एप्लीकेशन डेवलप किया कि जो रिटेल अगर कोई भी कस्टमर मोबाइल एप्लीकेशन से ऑर्डर करे तो फ्रॉम द नियरेस्ट आउटलेट वो उनको डिलीवर हो पाए। तो वो चीज़ को लेके अभी हमारे जितने भी प्रोडक्ट की रेंज है, पूरी हमारी फार्मासिस्ट की बी फार्म एम फार्म की टीम है, वो पूरी प्रोडक्ट हमारे लाते हैं from the high quality manufacturing facilities.
हम्म,
तो मतलब सब जगह पे पूरे इंडिया से एक डिमांड है कि Generic Aadhaar के जो प्रोडक्ट्स है वो हाई क्वालिटी और हर एक सीनियर सिटीजन को उसका बहुत ज़्यादा मतलब जो इफेक्ट है वो बहुत अच्छे से और बहुत जल्दी होता है।
अच्छा सर, बहुत बढ़िया,
तो आप मतलब पूरे इंडिया में अगर आप देखेंगे रिटेल के द्वारा नहीं तो कस्टमर्स एक ही चीज़ बोलेंगे, बहुत सारे टेस्टिमोनियल्स आए कि Generic Aadhaar के प्रोडक्ट की क्वालिटी मतलब ए वन।
ए वन है।
तो वो चीज़ के ऊपर आज Generic Aadhaar बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट के ऊपर काम कर रहा है।
तो बेसिकली जो रिटेलर फ्रेंचाइजी उनको ये भी बेनिफिट है, उनके स्टोर से तो जो सेल्स सेल्स होती है वो होती है, साथ ही साथ जो इनका मोबाइल एप्लीकेशन है वो नियरेस्ट स्टोर के से ही ऑर्डर जाता है, आपके पास ही ऑर्डर आएगा ऐप का, डायरेक्ट कंपनी उनको डिलीवर नहीं करती है, तो आपको टू वे सेल्स मिल जाती है। तो सर कुछ प्रोडक्ट के बारे में बताना चाहेंगे, कुछ प्रोडक्ट्स आप दिखाना चाहेंगे और बताना चाहेंगे?
अभी अगर हम लोग प्रोडक्ट की बात करके चले तो अभी ये जो आयन है, आयन प्लस विटामिन वाला प्रोडक्ट है, नहीं तो आ, उसके बाद में ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट अभी कोविड के टाइम में भी एमॉक्सिसिलिन ये जो प्रोडक्ट है बहुत महंगे दामों में बाकी सब कंपनीज में बेचा, एमएनसी कंपनीज हम बोल सकते हैं।
हाँ। हाँ जी,
ये प्रोडक्ट हम लोग ने around sixty to seventy percent lesser price as compare to market लाया। ये बहुत महंगा प्रोडक्ट है जो कि हायर एंटीबायोटिक के लिए होता है, तो ये प्रोडक्ट हो गया। उसके बाद में एटोरवास्टेटिन जो है वो लाया, उसके बाद में कैल्शियम के प्रोडक्ट्स लाए, प्रोटीन पाउडर है, अलग अलग मतलब हर एक रेंज में अभी हम लोग ने इंसुलिन जो डायबिटिक पेशेंट के लिए एवरी मतलब रोज़मर्रा के लिए वो लगता है, वो भी हम लोग ने लॉन्च किया। इंसुलिन आस्थमा के स्प्रे Generic Aadhaar के हम लोग ने लॉन्च किए। मतलब कंपनी को सालों लग जाते हैं, बट Generic Aadhaar ने विद इन अ ईयर टाइम में हम लोग हर एक प्रोडक्ट रेंज हमारी एक्सटेंड करते जा रहे हैं। तो वो सब चीज़ों के ऊपर हम लोग, बट हम लोग इसमें हमारी जो पूरी फार्मासिस्ट की टीम है वो एक चीज़ के ऊपर पूरा ध्यान रखती है कि जो क्वालिटी है वो जो जहाँ जहाँ से एमएनसी बना के लेता है ना, वही कंपनी से Generic Aadhaar बना के लेता है।
ओके,
तो हर एक प्रोडक्ट जो रहता है वो W H O G M P certified product रहता है। तो आज बोलिए क्वालिटी।
वेरी गुड। तो बेसिकली क्वालिटी जो आपने बताया W H O G M P approved products हैं, तो आप लोग क्वालिटी में किस तरीके से फोकस करते हैं? कई लोगों की सोच भी ये हो सकती है कि Generic Medicine पता नहीं अच्छी होंगी कि नहीं होंगी, तो इसको आप किस तरीके से रिमूव करते हैं?
आज पूरा देश बदल रहा है, सब लोग Generic Medicine की ओर जा रहे हैं, क्योंकि आज लोगों को पता चल रहा है कि हम लोग इतने सालों से हम लोग को मतलब एमएनसी कंपनी द्वारा बेवकूफ़ बनाया जा रहा था, क्योंकि जो दस रुपये की चीज़ है वही हम लोग पाँच सौ में खरीद रहे थे, हज़ार में खरीद रहे थे, क्योंकि जो अंदर का कंटेंट होता है वो तो सेम होता है।
हम्म, हाँ जी,
तो आज बहुत ज़्यादा डॉक्टर Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी ले रहे हैं। क्यों ले रहे हैं? क्यों उसके पीछे आज कारण है कि जो डॉक्टर फ्रेंचाइजी ले रहे हैं, क्योंकि उनको भी पता है कि आज देश बदल रहा है, मोदी जी का जो सपना है कि पूरे इंडिया के 130 करोड़ लोगों को Generic Medicine मिलने चाहिए, तो उसके लिए आज Generic Aadhaar भी बहुत मतलब Generic Aadhaar एक अच्छे चीज़ के लिए काम कर रहा है और बहुत अलग अलग इंडस्ट्री से लोग फ्रेंचाइजी ले रहे हैं, लोग मेडिसिन ले रहे हैं।
हम्म,
तो अभी ये जो माइंडसेट है पूरे लोगों का, 130 करोड़ लोगों का चेंज होता जा रहा है।
बहुत गुड सर। सर बेसिकली हमेशा कुछ ना कुछ युग परिवर्तन होता है, कुछ ना कुछ क्रांति आती है हमारे देश में। आ, ये इतिहास रहा है। एक समय श्वेत क्रांति आई, फिर हरित क्रांति आई और आज कलरफुल क्रांति आई है जो कि Generic Aadhaar और आप लेकर आ रहे हैं, तो इसके बारे में कुछ बोलना चाहेंगे?
मतलब नाइनटीन फोर्टी सेवन में इंडिया को हमारे आज़ादी मिली ब्रिटिशर से। Generic Aadhaar के माध्यम से मैं यही कहूँगा कि हम लोग जो महंगे दवाइयाँ है, एक्सपेंसिव मेडिसिन्स मुक्त भारत की हम लोग ने एक मुहिम शुरू की है, तो ये हम लोग क्रांति पूरे हिंदुस्तान में बहुत जल्दी चालू तो हो गई है, अभी ये क्रांति लोगों के सपोर्ट के द्वारा बहुत जल्दी आएगी और हम लोग हर एक मतलब कोने में हिंदुस्तान के हमारा फ्रेंचाइजी स्टोर उपलब्ध होगा और उसी तरह के से हम लोग सेव अप टू 80% जो मेडिसिन्स में है वो हम लोग लोगों को देते जाएंगे।
सो, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं और इस काम का सपोर्ट भी इन्हें हर जगह से मिल रहा है। और स्पेशली मैं कहूँ, जब Ratan Tata Sir ने इन्हें सपोर्ट कर दिया तो उसके बाद तो कुछ बचा ही नहीं। तो ये क्रांति एक, एक पूरा मिशन है, इस मिशन में आप भी जुड़ सकते हैं, आपके लिए भी अपॉर्चुनिटी है इसमें सहपाठी बनने की। तो आप लोग किस तरीके से जुड़ेंगे इसकी पूरी आपको डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स दे दी गई है, आप वहां पर डायरेक्टली जुड़ सकते हैं। और साथ ही साथ सर, आपने बहुत लाखों लोगों को इंस्पायर किया है थ्रू टेडेक्स स्पीकिंग और इसके अलावा बहुत सारे मीडिया में मैंने देखा है। तो आज मेरा Franchise Batao पर भी लोग जो देख रहे हैं आपको, वो भी आपसे कुछ इंस्पिरेशन, कुछ कुछ ऐसी बातें जानना चाहेंगे कि आपने कैसे किया इसको, कुछ इंस्पिरेशन
मैं आज हमेशा एक चीज़ कहूँगा कि अब अभी टाइम आया हमारा खुद का कुछ तो चालू करने का।
हाँ जी,
आज मैं हमेशा कहता हूँ कि we should be a job creator not a job seeker.
Yes,
वही मैं आ, हम हमेशा एक मैसेज देता हूँ हर एक माध्यम से, क्योंकि आज अगर हम लोग इंडियन इकोनॉमी को आ, हम लोग को फाइव ट्रिलियन टेन ट्रिलियन बनाना है तो हर एक इंसान को आगे आना पड़ेगा, खुद का आ, छोटा हो या बड़ा हो, पर कुछ ना कुछ ना कुछ तो चालू करना पड़ेगा।
चालू करना पड़ेगा बिल्कुल।
तो वही हिसाब से मैं हमेशा मैसेज दूंगा कि आ, हम लोग एक जॉब क्रिएट करें, मिनिमम तीन हो चार जॉब क्रिएट हो, उससे परिवार मतलब जो अलग अलग लोग हैं उनका परिवार चलता है। तो आज हम लोग मतलब पूरे इंडिया में इतने जो फ्रेंचाइजी दे रहे हैं, तो वहाँ से मतलब मैं यही चाहता हूँ कि वहाँ से और ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो, तो वही हम लोग एम्प्लॉयमेंट डेवलप करने के ऊपर ज़्यादा फोकस करना चाहिए, वही हमारा मिशन होना चाहिए। आज Franchise Batao मतलब ये बहुत अच्छा चीज़ आपने शुरू किया जहाँ से लोगों को एक नई Business opportunity करने के लिए मिल रही है। तो मुझे भी चीज़ के बारे में मतलब पता चला, तो आप बहुत लोगों को अच्छे अच्छे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ ला रहे हैं। मतलब आज देश को ये प्लेटफॉर्म जैसी बहुत ज़रूरत है, क्योंकि उनको क्या चालू करना, क्या सही है क्या गलत है, वो चीज़ के बारे में आप बहुत अच्छे से बताते हो। तो मुझे मतलब आशीष जी बहुत बहुत आपको इसके लिए कांग्रेट्स फॉर that.
तो सर आ, सबसे बड़ी चीज़, हर कंपनी का कुछ ना कुछ मिशन होता है, तो Generic Aadhaar का मिशन क्या है, क्या विजन आप लेके चले हैं आप यहाँ पर?
एक ही विजन लेके चले कि हर एक इंसान को जो मतलब मेडिसिन में हमेशा मैंने शुरुआत में ही कहा कि मेडिसिन लग्जरियस आइटम नहीं है, वो हर एक इंसान की ज़रूरत है।
हाँ जी,
तो हर एक मतलब ज़रूरती चीज़ों को हम लोग महंगा ना बेच के हम लोग सस्ते दामों में बेचना चाहिए वो चीज़ों को। तो Generic Aadhaar का एक ही मिशन है कि to provide affordable medicine across the nation. So each and every corner में Generic Aadhaar का मिशन है कि रीच करके हम लोग के uh, सब प्रोडक्ट की वैरायटी आप जैसे देख सकते हैं यहाँ पर, तो हर एक प्रोडक्ट की वैरायटी हम लोग Generic Aadhaar के माध्यम से हम लोग देना चाहते हैं।
हाँ जी सर, बिल्कुल देखते हैं sir.
और वही मतलब जैसे कि अगर यहाँ पर आप देख पाएंगे तो under one roof linseed oil हो, हर एक प्रोडक्ट हम लोग Generic Aadhaar के माध्यम से फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में हम लोग ऑफर कर रहे हैं। तो वो चीज़ हम लोग एक बहुत बड़ा मतलब एक मिशन के द्वारा और एक विजन के द्वारा हम लोग काम कर रहे हैं।
Thank you sir, thank you for giving your time. Thank you sir.
Thank you very much for having me.
So दोस्तों, आज मैंने आपको डायरेक्टली मिलवाया Generic Aadhaar के CEO and founder Arjun Deshpande ji से, जिन्होंने आपको बताया कि किस तरीके से 16 साल की एज में उन्होंने इस पूरे अंपायर को स्टार्ट किया और आज देश के गांव-गांव तक इनकी फ्रेंचाइजी पहुंच रही है। दोस्तों, ये वो कंपनी है जो एक नई क्रांति लेकर आई है। जी हाँ दोस्तों, एक क्रांति फार्मा इंडस्ट्री के सेक्टर में। ये ना कि सिर्फ आपके पैसे बचा रही है बल्कि आपको क्वालिटी प्रोडक्ट्स भी दे रही है। दोस्तों, आप भी इस कंपनी का हिस्सा बन सकते हैं इनकी फ्रेंचाइजी लेकर। आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, सिर्फ 1 लाख प्लस जीएसटी की फ्रेंचाइजी फीस देकर आप इनकी फ्रेंचाइजी ले सकते हैं। और यहाँ पर जो कंपनी 1 लाख प्लस जीएसटी ले रही है, इसमें भी आपको बहुत सारा सपोर्ट दे रही है। इसके अलावा टोटल इन्वेस्टमेंट 2.5 लाख से पौने तीन लाख रुपए का मैं बताऊं तो इतनी इन्वेस्टमेंट में भी आप Generic Aadhaar की फ्रेंचाइजी अपने शहर में शुरू कर सकते हैं। और यहाँ पर कंपनी का पूरा पूरा सपोर्ट मिलता है, कंपनी की पूरी टीम है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया पूरी टीम का सपोर्ट आपको मिलता है, सारी रेंज ऑफ प्रोडक्ट्स आपको मिलेंगे। प्रोडक्ट की रेंज आप जो भी बोलेंगे, सारी फार्म जो भी फार्मास्यूटिकल्स में होता है सारी रेंज आपको यहाँ पर मिलेगी। कंपनी का मिशन भी आपको पता चला, विजन भी आपको पता चला, तो आप इस कंपनी के साथ जुड़ सकते हैं। जुड़ने के लिए कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है, गूगल फॉर्म दे दिया गया है, कंपनी की वेबसाइट है वहाँ पर भी कर सकते हैं, मोबाइल एप्लीकेशन भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को हर जगह पहुंचा दीजिए, फेसबुक के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से आप शेयर करना ना भूलें। और आप इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बहुत मेहनत करके मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूं, सो और आपका एक सब्सक्राइब मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, और शेयरिंग और लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you. I am Ashish Agarwal, your business friend, founder of Franchise Batao.